Welcome to exam Sahpathi. आज के इस वीडियो में हम civics की practice series टू में हमारा संविधान टॉपिक के पहले पार्ट के कुछ questions को सॉल्व करेंगे। इस पार्ट, इस टॉपिक का एक और पार्ट आएगा, ठीक है। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं कि भारत का संविधान है, तो भारत का संविधान किस तरह का है? ये सख्त है, लचीला है, बहुत सख्त है या फिर अंशतः सख्त या अंशतः लचीला है। तो इसका जो आंसर होगा वो है अंशतः सख्त और अंशतः लचीला, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे भारत के संविधान के बारे में। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि भारत, भारतीय संविधान का मुख्य आधार क्या है, ठीक है। तो भारतीय संविधान जो है किस आधार पर निर्माण किया गया है भारतीय संविधान का? इंग्लैंड के संविधान पर, आयरलैंड के संविधान पर, भारतीय परिषद अधिनियम 1919 का जो संविधान आया था वो, या फिर भारत सरकार अधिनियम 1935। तो आप सब इसका आंसर जानते होंगे। इसका आंसर होगा भारत सरकार अधिनियम 1935 पर जो है ये आधारित है भारत का संविधान, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखते हैं कि कैबिनेट मिशन भारत कब आया। ये डेट इंपॉर्टेंट है, आपको डेट जो है यहाँ पे जरूर याद होनी चाहिए। 20 अप्रैल 1945, 24 मार्च 1946, 30 मार्च 1946 या फिर 22 जुलाई 1946। तो इसका जो सही आंसर होगा वो आपका होता है 24 मार्च 1946 को जो है कैबिनेट मिशन भारत में आया था, ठीक है। और इसमें जो है इनके सदस्यों के नाम भी पूछे जाते हैं, तो ये आपको इनके सदस्यों के नाम भी आपको पता होना चाहिए। कैबिनेट मिशन का जो अध्यक्ष था वो भारत मंत्री जिस, जिसका नाम था लॉर्ड पैथिक लॉरेंस वो था, और इसमें अन्य दो सदस्य थे जिनका नाम था स्टेफोर्ड क्रिप्स और ए बी अलेक्जेंडर, ठीक है ना। तो ये इन तीन सदस्यों का नाम भी आपका कैबिनेट मिशन से संबंधित इंपॉर्टेंट है, ये नाम भी आप जरूर याद रखना। लॉर्ड पैथिक लॉरेंस इसके अध्यक्ष थे, ये आपको याद रखना है। उसके अलावा 24 मार्च 1946 डेट इसकी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर आते हैं हम लोग। केंद्र में अंतरिम सरकार की स्थापना कब हुई थी? तो ये केंद्र में अंतरिम सरकार की स्थापना कब हुई थी? क्रिप्स मिशन आने के बाद, क्रिप्स मिशन आने से पहले और क्रिप्स मिशन आने के बाद, या फिर कैबिनेट मिशन आने के बाद, या फिर माउंट बेटेन योजना पेश करने के बाद। तो जो आपको ये पता होना चाहिए कि जो अं-, अंतरिम सरकार की स्थापना हुई थी ये सितंबर 1946 में हुई थी। कैबिनेट मिशन आपका मार्च 1946 में आया था, उसके बाद सितंबर 1946 में अंतरिम सरकार की स्थापना हुई थी, जिसके जो है किसके नेतृत्व में ये हुआ था? जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में, ठीक है। कैबिनेट मिशन आने के बाद जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में सितंबर 1946 में अंतरिम सरकार की स्थापना हुई थी। और अभी आपने पढ़ा कि 24 जो है क्या था आपका, मार्च था कि अप्रैल, आप लोग कमेंट कर, ठीक है। 24 मार्च 1946 जो था उस समय जो है मार्च 1946 में आपका कैबिनेट मिशन आया और सितंबर 1946 में क्या हुआ, अंतरिम सरकार की आपकी स्थापना हो गई, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। तो क्वेश्चन नंबर फाइव है कि भारतीय संविधान का निर्माण निम्नलिखित में से किसने किया था? तो भारतीय संविधान का निर्माण आपको पता होना चाहिए कि एक संविधान सभा का निर्माण किया गया था और संविधान सभा ने ही भारतीय संविधान का निर्माण किया था, ठीक है ना। तो ना ही संसद ने, ना ही राष्ट्रीय कांग्रेस, ना ही सर्वोच्च न्यायालय ने, भारत संविधान सभा के द्वारा जो है भारतीय संविधान का निर्माण किया गया था। और संविधान सभा की स्थापना जो है कब हुई थी, इसका एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी। तो संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है। 9 दिसंबर 1946 आप डेट जरूर याद रखना, ये है संविधान सभा की प्रथम बैठक। और इसी प्रथम बैठक बैठक के साथ ही संविधान सभा की स्थापना होती है और संविधान सभा के द्वारा ही भारतीय संविधान का निर्माण किया गया है, ठीक है ना। तो ये आप याद रखना कि भारतीय संविधान का निर्माण किसके द्वारा किया गया है, तो संविधान सभा के द्वारा किया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आते हैं हम लोग। भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय संविधान सभा के जो अध्यक्ष थे, अगर इस तरह से आपसे पूछा जाए कि अध्यक्ष कौन थे और आपको अगर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद मिलता है तो आप सही आंसर किसको करेंगे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। अगर आपसे पूछा जाता है अस्थायी अध्यक्ष कौन थे या फिर अंतरिम अध्यक्ष कौन थे, तो वो आपके कौन थे, तो वो आपके सच्चिदानंद सिन्हा थे, जो कि अस्थायी अध्यक्ष थे, ठीक है ना। और 11 दिसंबर को, 9 दिसंबर को पहली बैठक होती है, तो पहली बैठक की जो अध्यक्षता हुई थी वो की थी किसने, तो वो की थी आपके सच्चिदानंद सिन्हा ने, ठीक है ना। अस्थायी अध्यक्ष थे वो, लेकिन उसके बाद जो है 11 दिसंबर को जो है राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष चुन लिया गया था। इसलिए संविधान सभा के अध्यक्ष कौन होंगे आपके, राजेंद्र प्रसाद होंगे, ठीक है। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष चुना गया, ठीक। तो अभी आप आंसर क्या देंगे, स्थायी अध्यक्ष। जब आपको अस्थायी अध्यक्ष पूछा जाएगा तभी आप बताएंगे, जैसे कि ये मैंने अगला क्वेश्चन लिया है। संविधान सभा के आपके दो तरीके से ये क्वेश्चन पूछता है, या तो पूछता है कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे या फिर संविधान सभा के अंतरिम अध्यक्ष कौन थे, ठीक है ना। ये दोनों अलग अलग क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर आपसे अंतरिम अध्यक्ष पूछा जाएगा तब भी इसके आंसर कौन होंगे, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है ना। और अगर अस्थायी अध्यक्ष पूछे जाएंगे तब तो आप जानते ही हैं कि ये इसका आंसर भी डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ही है, ठीक है ना। तो ये दो तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, अंतरिम अध्यक्ष या फिर अस्थायी अध्यक्ष, तो दोनों का आंसर डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा होंगे। जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा ने कब पारित किया था? देखिए ये क्वेश्चन क्या है, ये कब पारित किया था, ये ऐसा क्वेश्चन नहीं है कि कब इसको पेश किया गया था, ठीक है। तो जो संविधान सभा में ये जो है, जो उद्देश्य प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू ने पेश किया था वो आपके 22 जनवरी 1947 को जो है इसको पारित कर दिया गया। और ये देखिए कब पेश किया गया था, ये भी एक क्वेश्चन बनता है। तो तेरह दिसंबर 1946 को जो है, तेरह दिसंबर उन्नीस को, उन्नीस सौ छियालीस को नेहरू के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था और इसे संविधान सभा द्वारा 22 जनवरी 1947 को पारित किया गया, ठीक है। तो ये आपका पारित करने वाला क्वेश्चन है, इसको आप ध्यान रखेंगे। कब पेश किया गया वो अलग क्वेश्चन होगा, वो उसका आंसर होगा आपका तेरह दिसंबर 1946, ये भी बहुत बार पूछा जाता है, इसको आप याद रखेंगे। और किसने पेश किया था, जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है ना, उद्देश्य प्रस्ताव को प्रस्तुत किया था। और ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कब ये पारित किया गया था, तो ये पारित किया गया था 22 जनवरी उन्नीस सौ को। तो ये दोनों क्वेश्चन का आंसर आप याद रखना। क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर हम लोग चलते हैं कि भारत का संविधान बनने में कितना समय लगा था। ये भी एक पॉपुलर क्वेश्चन है, आप लोग बहुत, आपको इसका आंसर श्योर ही पता होगा कि दो माह, दो वर्ष ग्यारह माह और अट्ठारह दिन। ठीक है, कहीं कहीं ऑप्शन में आपको दो वर्ष अट्ठारह माह और ग्यारह दिन लिखा रहता है, तो अट्ठारह माह तो होगा नहीं, अगर अट्ठारह बारह माह में तो एक साल ही हो जाता है, तो दो वर्ष यहाँ पे लिखा है ग्यारह माह और अट्ठारह दिन, ये आप याद रखना। ठीक है, तो भारत का संविधान बनने में इतना समय लगा था। आप लोग क्वेश्चन नंबर टेन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं क्या है। ये है कि भारत के संविधान को अंगीकृत और स्वीकार कब किया गया था। दो तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है, या तो पूछा जाता है कि भारत के संविधान को कब अंगीकृत किया गया या फिर भारत के संविधान को कब स्वीकार किया गया। ठीक है ना, तो ये दो तरीके से क्वेश्चन पूछता है। अंगीकृत करना, स्वीकार करना दोनों एक ही चीज़ है। और या फिर आपसे पूछा जाए कि भारत के संविधान का निर्माण कब पूर्ण हुआ, ठीक है, निर्माण कब पूर्ण हुआ, तो उसका भी आंसर ये आपका सेम होगा, जो कि होगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है ना, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया था और 26 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है ये आप कमेंट करके जो है ज़रूर बताएंगे, क्योंकि 26 नवंबर को जो दिवस मनाया जाता है वो भी इम्पोर्टेंट है। ठीक है ना, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को अंगीकृत या फिर स्वीकार किया गया था। या फिर आपसे एक क्वेश्चन इस तरह से भी पूछता है कि भारतीय संविधान का निर्माण कब पूरा हुआ था, तो ये भी, इसका भी आंसर सेम है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, ये अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, या तो अंगीकृत किया गया या फिर स्वीकार किया गया या फिर संविधान का निर्माण कब पूर्ण हुआ, तो उसका सेम आंसर है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ठीक, क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर आते हैं। संविधान सभा के सदस्यों द्वारा भारत के संविधान पर अंत में कब हस्ताक्षर हुए थे, तो लास्ट में हस्ताक्षर कब किए गए थे, तो ये हस्ताक्षर किए गए थे लागू होने के दो दिन पहले। ठीक है, तो ये आपका हस्ताक्षर हुआ था 24 जनवरी 1950। तो अगर आपसे पूछा जाता है कि कब लागू हुआ था, तो लागू तो आपका 26 जनवरी 1950 को हुआ था, लेकिन संविधान सभा के सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर कब किए थे, तो वो हस्ताक्षर हुआ था आपका 24 जनवरी 1950। इसके अलावा आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि संविधान सभा की कितने अधिवेशन हुए थे, ठीक है ना, तो संविधान सभा के जो है ये बारह, बारह अधिवेशन कुल हुए थे। ठीक है, 24 जनवरी 1950 को क्या होता है कि संविधान सभा का बारहवां और अंतिम अधिवेशन हुआ और इसमें जो है संविधान सभा के सदस्यों द्वारा संविधान पर हस्ताक्षर किया गया। ठीक है, तो 24 जनवरी 1950 इसका सही आंसर है। तो 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा पर हस्ताक्षर हुए थे। पूरा कब हुआ था, तो पूरा हुआ था ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हस्ताक्षर हुए थे आपके 24 जनवरी 1950 को। ये लास्ट बैठक, लास्ट अधिवेशन हुआ था इसका। उसके बाद 26 जनवरी 1950 को ये लागू कर दिया गया। ठीक है, तो ये तीनों डेट आप याद रखना। देखिए अब यहाँ पे यह भी क्वेश्चन लिया गया है कि भारत के संविधान को लागू कब किया गया, तो इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। अगर लागू पूछा है तो छब्बीस नवंबर उन-, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, सॉरी, तो <clears throat> ये नवंबर नहीं होगा क्योंकि ये तो आपका जो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास है, ये आपका क्या है, ये आपका अंगीकृत किया गया या स्वीकार किया गया या फिर इस दिन निर्माण आपका पूर्ण हुआ। और अगर आपसे पूछा जाता है कि लागू कब हुआ, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका 26 जनवरी 1950 को। और इस दिन हम लोग कौन सा दिवस मनाते हैं, आप लोग कमेंट करके बताना, गणतंत्र दिवस या फिर स्वतंत्रता दिवस, ठीक है। तो कई लोग इसमें भी कंफ्यूज रहते हैं, तो आप लोग बताइएगा 26 जनवरी को क्या मनाया जाता है। अब देखिए, तो 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान लागू किया गया, ये आपको पता है। question नंबर 13 की ओर आते हैं, संविधान निर्मात्री परिषद के वैधानिक सलाहकार कौन थे? संविधान निर्मात्री परिषद यानी कि संविधान सभा हो गया, ठीक है। इसके वैधानिक सलाहकार आपसे पूछा जाए, फिर कानूनी सलाहकार आपसे पूछा जाए, तो इसी तरह से आपसे question पूछा जाता है। तो इसके जो संवैधानिक सलाहकार या फिर वैधानिक सलाहकार या फिर कानूनी सलाहकार थे, वो कौन थे संविधान सभा के? तो वो थे आपके बी एन राव, ठीक है। तो बी एन राव जो थे वो आपके संविधान निर्मात्री परिषद या फिर संविधान सभा के कानूनी सलाहकार थे। और एक question आपसे पूछा जाता है कि संविधान सभा में कुल कितनी महिला सदस्याएं थीं? तो कुल पंद्रह महिला सदस्याएं थीं। ये भी आप याद रखना कि संविधान सभा जो था उसमें कितनी महिला सदस्याएं थीं, तो उसमें कुल पंद्रह महिला सदस्याएं थीं, ठीक है। तो संविधान सभा के वैधानिक सलाहकार या फिर कानूनी सलाहकार वी एन राव थे, ये तो आपको पता ही होगा। question नंबर फोर्टीन की ओर हम लोग आते हैं। संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? बहुत पॉपुलर question है, ये भी आपको श्योर पता होगा। इसका जो सिंपल सा आंसर है वो है आपका डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ठीक है। भीमराव अंबेडकर जो है प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, ठीक। तो बी आर अंबेडकर जो है, इसमें आपसे ये भी question पूछा जाता है कि प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो प्रारूप समिति में कुल सात सदस्य थे और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो बी आर अंबेडकर, ये आपको पता होगा। आप लोग ये याद रखना कि इसमें सात सदस्य थे प्रारूप समिति में, बी आर अंबेडकर तो आपको पता होगा। question नंबर फिफ्टीन की ओर हम लोग आते हैं कि भारत एक गणतंत्र गणतंत्र यानी कि एक गणराज्य है, इसका क्या मतलब है? तो क्योंकि यहाँ पे भारत में जनता संप्रभु है, या फिर यहाँ पे भारत में संसदीय शासन व्यवस्था है, या फिर भारत जो है ये राज्यों का संघ है इसीलिए गणतंत्र है, या फिर भारत में वंशानुगत शासक नहीं है, यानी कि किसी का बेटा डायरेक्ट जो है अध्यक्ष नहीं बन जाता देश का। तो आप लोग बताइए कि इसमें क्या है। तो इसका जो सही आंसर है ये है भारत में वंशानुगत शासक नहीं है, ठीक है ना, इसीलिए जो है भारत क्या है, गणराज्य है, ठीक। तो ये आप याद रखना कि भारत का, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है कि भारत में वंशानुगत शासक नहीं है, ठीक है। इसका अर्थ है भारत में वंशानुगत शासक नहीं है। भारत का राष्ट्राध्यक्ष जो है, भारत का राज्याध्यक्ष जनता का अप्रत्यक्ष चुना हुआ प्रतिनिधि होता है। तो आप जानते हैं कि राष्ट्रपति को आप लोग डायरेक्ट थोड़ी चुनते हैं, राष्ट्रपति को आपके चुने हुए जो है लोग, लोगों के द्वारा चुना जाता है, जिसको आप चुनते हैं उसको जो है राष्ट्र, वो जो है राष्ट्रपति को चुनाव करते हैं। इसीलिए यहाँ पे लिखा गया है कि अप्रत्यक्ष, जनता का अप्रत्यक्ष चुना हुआ प्रतिनिधि होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ऐसा तो है नहीं कि एक राष्ट्रपति है तो उसका बेटा ही राष्ट्रपति बनेगा, नहीं। तो यही जो है आपका गणराज्य होता है, क्योंकि यहाँ पे वंशानुगत शासक नहीं है। question नंबर सिक्सटीन की ओर हम लोग आते हैं।
संविधान के अनुसार भारत है एक, तो भारत क्या है? एक संघीय राज्य है, एकात्मक राज्य है, राज्यों का संघ है या फिर अर्धसंघीय राज्य है। तो जो संविधान के अनुच्छेद एक में लिखा गया है कि भारत क्या है, भारत है राज्यों का संघ, और संघ की जगह पे कौन से वर्ड का यूज किया गया है, इंग्लिश वर्ड का, तो वो है यूनियन, ठीक है ना। तो ये आपका यूनियन ऑफ स्टेट्स है। तो भारत जो है क्या है, राज्यों का संघ है। और ये किस में लिखा गया है, आपको ये भी पूछा जाता है कि भारत राज्यों का संघ है, ये कहाँ लिखा गया है, तो ये लिखा गया है अनुच्छेद एक में। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को राज्यों का संघ या फिर यूनियन ऑफ स्टेट बोला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे फेडरल शब्द का उपयोग नहीं किया गया है, यहाँ पे यूनियन शब्द का उपयोग किया गया है, ये आप ध्यान रखना, ठीक है। तो अनुच्छेद एक में लिखा गया है कि भारत राज्यों का संघ है, ठीक। तो इसमें आप कंफ्यूज मत होना। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की ओर आते हैं कि भारतीय संविधान में राज्यों का संघ की अवधारणा को किस देश के संविधान से लिया गया है, ठीक है। यानी कि आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि भारत, भारत के संविधान में जो आपका संघात्मक अवधारणा है, ठीक है, तो ये किस देश के संविधान से लिया गया है, तो ये आपके लिया गया है कनाडा के संविधान से, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन का आंसर आपको पता होगा। राज्यों का संघ जो लिखा गया है, ये अवधारणा किस देश के संविधान से लिया गया है, तो ये लिया गया है आपके कनाडा से, ठीक है। तो ये आप याद रखना कि भारतीय संविधान में राज्यों का संघ अवधारणा ये अनुच्छेद एक में लिखा गया है, और ये कहाँ से लिया गया है, तो ये लिया गया है कनाडा से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन में निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो ठीक है, तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है। समवर्ती सूची कहाँ से लिया गया, ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है, सही है। संसदीय शासन प्रणाली लिया गया है ब्रिटेन से, ये भी सही है। राष्ट्रपति पर महाभियोग कहाँ से लिया गया है, अमेरिका से, ठीक है। और नीति निर्देशक सिद्धांत कहाँ से लिया गया है, आयरलैंड से। लेकिन संघात्मक स्वरूप कहाँ से लिया गया है, फ्रांस से। ये आपका गलत है, इसीलिए आपका जो है सही सही ऑप्शन है, क्योंकि आपसे पूछा गया है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो संघात्मक स्वरूप जो कि कहाँ से लिया गया, अभी आपको बताया गया कनाडा से लिया गया है, इसीलिए जो है ये आपके फ्रांस से नहीं लिया गया है, ठीक है ना। तो संघात्मक स्वरूप कहाँ से लिया गया है, कनाडा से लिया गया है, ठीक है। बाकी ये चारों जो है आपके, ये आपके सही जो है, चारों आपके सही जो है उत्तर हैं, ये आपका आपका गलत था, इसीलिए जो आपका ये सही था, ठीक है ना। अब अगले, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की ओर। तो नाइनटीन में है कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है। तो यहाँ पे जो है आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, अगर आपसे पूछा गया है कि संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है, तो ये आपका जो आंसर होगा वो होगा संविधान की उद्देशिका या फिर संविधान की प्रस्तावना, ठीक है ना। यहाँ पे संवैधानिक उपचारों का अधिकार सही उत्तर नहीं होगा। अगर आपसे पूछा जाएगा, जब तक आपको भीमराव अंबेडकर का नाम नहीं दिया गया है कि भीमराव अंबेडकर ने किसको जो है संविधान की आत्मा कहा है या फिर संविधान की हृदय या आत्मा कहा है, तब उसका आंसर होगा आपका संवैधानिक उपचारों का अधिकार। वरना अगर आपसे पूछा गया है कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है, तो उसका आंसर हमेशा जो है प्रस्तावना या फिर संविधान की उद्देशिका होगा, ठीक है ना। तो ये उद्देशिका और प्रस्तावना दोनों एक ही है, ठीक है ना, ये आप याद रखना।
देखिए, संविधान की उद्देशिका को संविधान की आत्मा माना गया है, परंतु डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अनुच्छेद 32 में जो संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा कहा है। जब question में आपसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का नाम दिया होगा तब आप संवैधानिक उपचारों के अधिकार या फिर अनुच्छेद 32 को संविधान की आत्मा का सही उत्तर मानेंगे, ठीक है ना, वरना फिर आपकी प्रस्तावना या उद्देशिका जो है आपका सही आंसर होगा। ये आप क्लियर कर लीजिएगा। question नंबर ट्वेंटी की ओर जाते हैं। भारतीय संविधान की दार्शनिक आधारभूमि क्या है? तो दार्शनिक आधारभूमि क्या है? तो ये question अगर आपसे पूछ लिया गया तो इसका जो आंसर होगा वो होगा प्रस्तावना। तो भारतीय संविधान का जो प्रस्तावना है यही जो है भारतीय संविधान की आधारभूमि है, ठीक है, दार्शनिक आधारभूमि है, ठीक है ना। तो सर्वोच्च न्यायालय ने, और देखिए एक question आपसे ये भी पूछा जाता है कि संविधान की कुंजी जो है, प्रस्तावना को संविधान की कुंजी किसने कहा है? तो वो भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को कहा है संविधान की कुंजी, ठीक है ना। तो संविधान की कुंजी जो है प्रस्तावना को किसने कहा है? सर्वोच्च न्यायालय ने। इसके अलावा भारतीय संविधान की अगर दार्शनिक आधारभूमि पूछेगा तो वो आपकी कौन है? तो वो है आपका प्रस्तावना, ठीक है। अब हम लोग question नंबर 21 की ओर चलते हैं। question नंबर 21 में है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना को कितनी बार संशोधित किया गया है? तो इसको जो केवल एक ही बार संशोधित किया गया है, ठीक है ना। तो ये एक बार संशोधित किया गया था और इसमें जो है तीन शब्दों को जोड़ा गया था। ये आपके कौन-कौन से शब्द हैं? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में अब तक केवल एक बार संशोधन किया गया और ये कब किया गया था ये भी आपसे पूछा जाता है। तो ये आपका था बयालीसवां संविधान संशोधन। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। तो एक बार संशोधन बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था और इसके द्वारा तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, ठीक है। तो ये तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, ठीक। तो ये आप याद रखना, ये तीनों शब्द भी पूछे जाते हैं कि कौन-कौन से शब्द जोड़े गए थे, ठीक है। तो ये भी आप याद रखना, ये तीन शब्द जोड़े गए थे और बयालीसवें संविधान संशोधन में संशोधन किया गया था और केवल प्रस्तावना में अब तक एक ही बार संशोधन किया गया है। भारत का संविधान अपने नागरिकों को क्या प्रदान करता है? तो ये आपको पता होगा कि भारत में किस तरह की नागरिकता प्रदान की जाती है, एकल नागरिकता, दोहरी नागरिकता या फिर कुछ राज्यों में एकल या और कुछ राज्यों में दोहरी, तो उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आप जानते हैं कि भारत की जो नागरिकता है वो क्या है, वो है आपकी एकल नागरिकता, ठीक है ना। तो भारत में एकल नागरिकता जो है प्रदान की जाती है, तो एकल नागरिकता इसका सही आंसर होगा। तो भारत में एकल नागरिकता की व्यवस्था की गई है। नागरिकता के संबंध में देखिए, अगर नागरिकता आपसे पूछा जाए कि नागरिकता किस भाग में है, तो नागरिकता जो है भाग दो में है और इसका अनुच्छेद कहाँ से कहाँ तक है, तो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक में नागरिकता के बारे में प्रावधान किया गया है, ठीक है। नागरिकता संबंधी नियम कौन बनाता है, तो नागरिकता संबंधी नियम बनाने का जो आपका अधिकार है ये किसके पास है, तो ये भी जो है आपके संसद के पास है, ये भी याद याद रखना, ठीक है ना। तो भारत में एकल नागरिकता है और नागरिकता के संबंध में किस संविधान में कहाँ दिया गया है, संविधान के भाग दो में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह के बीच में दिया गया है। और नागरिकता संबंधी नियम कौन बनाता है, तो ये बनाता है संसद, ठीक।
भारतीय संसद द्वारा प्रथम नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया? तो फर्स्ट नागरिकता, जो प्रथम नागरिकता अधिनियम था, ये आपको याद रखना है क्योंकि कई बार डायरेक्ट पूछ लेता है, तो ये 1955 का अधिनियम था, ठीक है। प्रथम नागरिकता अधिनियम जो है 1955 में पारित किया गया था। इसके बाद इसको संशोधित किया गया है, लेकिन अगर आप याद रखना है कि प्रथम नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया, तो वो आपका कब का है, 1955 में। भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 पारित किया गया था, ये प्रथम नागरिकता अधिनियम था, ठीक है। question नंबर 24 की ओर आते हैं। भारतीय नागरिकता प्राप्त करने का निम्न में से कौन सा साधन है? तो इसके आंसर है कि जन्म के आधार पर या फिर शिक्षा के द्वारा, अगर आपके पास धन संपत्ति है तो आप प्राप्त कर सकते हैं, या फिर प्रधानमंत्री की कृपा पर प्राप्त कर सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो है आपका जन्म के आधार पर, ठीक है ना। तो भारतीय नागरिकता प्राप्त करने के कौन से साधन है? जन्म के आधार पर। इसके अलावा जो है भारतीय नागरिकता जो है निम्नलिखित तरीकों से प्राप्त की जा सकती है। कौन-कौन से ये तरीके हैं? ये पांच तरीके आपके हैं। कौन-कौन से? देखिए, तो भारतीय नागरिकता निम्नलिखित तरीकों से प्राप्त की जाती जा सकती है। पहला तो आपका जन्म के द्वारा हो गया, दूसरा रक्त संबंध या फिर वंश क्रम के द्वारा, तीसरा है रजिस्ट्रीकरण के द्वारा, चौथा है देशीयकरण द्वारा, और पांचवा क्या है? तो पांचवा है किसी भूभाग के सम्मिलन के द्वारा, यानी कि कोई भूभाग जीत लिया गया, उसको भारत में मिला गया, मिला लिया गया, तो वहाँ के जो लोग होंगे वो ऑटोमेटिकली जो है भारत के नागरिक हो जाएंगे। तो ठीक है, तो ये निम्नलिखित पांच तरीके हैं जिनके द्वारा भारत की नागरिकता जो है प्राप्त की जा सकती है। अब हम लोग देखते हैं question नंबर 25 में। तो question नंबर 25 में है कि भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो अनुसूचियों के बारे में आपको पता होगा कि भारतीय संविधान में कुल मिला के आपकी 12 जो है अनुसूचियां हैं, ठीक है। और मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थीं? तो मूल संविधान में 8 अनुसूचियां थीं, बाद में संविधान संशोधन के द्वारा 9वीं, 10वीं, 11वीं और 12वीं अनुसूची को जोड़ा गया था, ठीक है। तो मूल संविधान में अगर आपसे पूछा जाए तो मूल संविधान यानी कि जो संविधान बना था उस समय केवल 8 अनुसूची थी, लेकिन उसके बाद संविधान संशोधन के द्वारा अब जो है वर्तमान में जो है अनुसूचियों की संख्या कितनी है, तो वो है आपकी 12, ठीक है ना। तो ये आप याद रखना कि वर्तमान में जो है 12 अनुसूचियां हैं और मूल संविधान में भी कितनी थी ये भी आप याद रखना 8 अनुसूचियां थीं, ठीक है। question नंबर 26 की ओर आते हैं। भारत के संविधान में अनुच्छेदों की संख्या कितनी है? तो अनुच्छेदों की संख्या देखिए आपकी कितनी है, अगर आपसे आपसे पूछा जाता है तो अनुच्छेदों की संख्या तो तीन सौ पंचानवे ही है, ठीक है ना। बाकी जो अनुच्छेद आपके और जोड़े गए हैं वो सभी जो है इनके उपखंडों के रूप में जोड़े गए हैं। जैसे कि आपका जो है कोई भी अनुच्छेद है उसमें कुछ अगर नया जोड़ा गया है तो 360 है तो 360 ए, ए बना दिया गया, 360 बी बना दिया गया, तो इस तरह से बना के उसको जोड़ा गया है, ठीक है ना। तो ये आपके अनुच्छेदों की संख्या अगर आपसे पूछी जाएगी तो ये मूलतः तीन सौ पंचानवे ही अनुच्छेद हैं। भारतीय संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 22 भाग और 12 अनुसूचियां हैं। ये आप तीनों पॉइंट याद रखना कि संविधान के कितने भाग हैं, ये भी पूछा जाता है, 22 भाग हैं। संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं, बाईस अनु बारह अनुसूचियां हैं। और संविधान में कितने अनुच्छेद हैं, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद आप याद रखेंगे। और संशोधन के द्वारा जो अनुच्छेद जोड़े जाते हैं उन्हें मूल अनुच्छेद में उपखंड के रूप में समायोजित कर दिया जाता है, ठीक है। यानी कि जो मूल अनुच्छेद होते हैं उनके एक अलग अलग खंड बना दिए जाते हैं, उसी के पार्ट्स बना दिए जाते हैं। बाकी मूल अनुच्छेदों की संख्या कितनी है, तीन सौ पंचानवे ही है, ठीक है। तो ये आप याद रखना। बाकी तो ऐसे जोड़ जोड़ के लगभग 450 के आसपास अनुच्छेद बन गए हैं, ठीक है ना। 450 के आसपास अनुच्छेद बन गए हैं, लेकिन जो है मूल अनुच्छेदों की संख्या तीन सौ पंचानवे है, क्योंकि सबको जो है उपखंडों के रूप में जोड़ दिया जाता है। अब अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आपका कि उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन और भूमि सुधार अधिनियम 1950 किस जो है अनुसूची में अंतर्निहित है। तो भूमि सुधार संबंधी जो आपका संशोधन हुआ था, जो आपकी अनुसूची जोड़ी गई थी, वो थी आपकी नौवीं अनुसूची, ठीक है ना। तो भूमि सुधार से संबंधित जो अनुसूची है वो आपकी नौवीं अनुसूची है और इसको जो है 1950 के संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया था। ये आप याद रखना, ठीक है। ये कई बार पूछा जा चुका है कि ये भूमि सुधार किससे संबंधित है, किस अनुसूची से, तो ये आपकी नौवीं अनुसूची से संबंधित है। नौवीं अनुसूची में प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा जोड़ा गया नौवीं अनुसूची को, ठीक है ना। तो प्रथम संविधान संशोधन कब हुआ था ये भी आप याद रखना, उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा जोड़ा गया और भूमि सुधार से संबंधित है नौवीं अनुसूची, ठीक है। तो नौवीं अनुसूची किससे संबंधित है, भूमि सुधार से संबंधित है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28, भारतीय संविधान के किस अनुसूची में 22 भाषाएं अधिसूची हैं। अधिकतर आपसे पूछा जाता है कि आपके किस अनुसूची में ये भाई मतलब कि भाषाओं को जो है किस अनुसूची में जोड़ा गया है, तो ये आपकी आठवीं अनुसूची में है। अधिकतर क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि संविधान के आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएं हैं, तो आप याद रखना कुल बाईस बाईस भाषाएं हैं। यानी कि अगर आपसे अगर उल्टा क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि ये बाईस भाषाएँ किस अनुसूची में हैं, तो ये आपका सही आंसर होगा आठवीं अनुसूची में, ठीक है ना। तो मूल संविधान में आठवीं अनुसूची में कुल चौदह भाषाएँ थीं। अगर आपसे पूछा जाए कि मूल संविधान में कितनी भाषाएँ थीं, तो उस समय चौदह भाषाएँ थीं, लेकिन वर्तमान में जो है और भाषाओं को जोड़ करके वर्तमान में कुल बाईस भाषाएँ अधिसूचित हैं। किसमें? आठवीं अनुसूची में कुल वर्तमान में बाईस भाषाएँ अधिसूचित हैं, लेकिन जब मूल संविधान था तो उस समय चौदह भाषाएँ थीं, ठीक है ना। जैसे कि अभी आपको बताया गया कि मूल संविधान में कितनी अनुसूचियाँ थीं, तो आप कमेंट करके बताना मूल संविधान में कितनी अनुसूचियाँ थीं, वर्तमान में तो बारह हैं, ठीक। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 29 की ओर देखते हैं कि 29 में देखिए संविधान के किस संशोधन के अंतर्गत 6 से 14 वर्ष के बच्चों को बच्चों की शिक्षा मौलिक अधिकार बन गई। तो मौलिक अधिकार जो है किस संविधान संशोधन के द्वारा बनाया गया, ये हर जो है टीचिंग एग्जाम वाले को याद रहना चाहिए क्वेश्चन, ठीक है। तो ये आपका छियासीवां संविधान संशोधन था। छियासीवां संविधान संशोधन कब हुआ था, तो ये हुआ था 2002 में, ठीक है। तो 2002 में हुआ था संविधान संशोधन में। इसमें किया गया कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों के शिक्षा को मौलिक अधिकार बना दिया गया और इसको जो है पेरेंट्स के लिए मौलिक कर्तव्य भी बनाया गया था, ठीक है ना। तो ये आपके 21 ए में जोड़ा गया था, ये आपको पता होना चाहिए। देखिए यहाँ पे मैंने इसको लिख दिया है कि छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के अंतर्गत प्रारंभिक शिक्षा को मूल अधिकार बनाया गया और इसको कहाँ पे रखा गया है, तो इसको रखा गया है 21 क के अंदर, ठीक है। तो ये आप याद रखना, अनुच्छेद भी इंपॉर्टेंट है आपका 21 का, ठीक है। तो इसके अंतर्गत रखा गया है समय जो आपके शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं। थर्टी में है कि भारतीय संसद की सबसे बड़ी समिति कौन सी है। तो भारतीय संसद की सबसे बड़ी जो समिति है प्राक्कलन है, सार्वजनिक उपक्रम समिति है, लोक लेखा समिति है या फिर कार्य मंत्रणा समिति है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका प्राक्कलन समिति। तो भारतीय संसद की सबसे बड़ी समिति जो है वो है आपकी प्राक्कलन समिति। और प्राक्कलन समिति में लोकसभा के कितने सदस्य होते हैं? कुल तीस सदस्य होते हैं, ठीक है। अगर आप लोगों को पता हो तो आप बताएंगे कि लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं, ये आपका क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग बताएंगे। लोक लेखा समिति में कितने जो है सदस्य होते हैं। प्राक्कलन समिति में तो लोकसभा से कुल तीस सदस्य होते हैं, इसमें राज्यसभा के सदस्यों को शामिल नहीं किया जाता है, ठीक है। तो लोकसभा लोक लेखा समिति के सारे सदस्यों को आप बताएंगे किससे जो है कितने सदस्य होते हैं, कमेंट में आप जरूर बताइएगा। प्राक्कलन समिति में लोकसभा के कुल तीस सदस्य हैं और राज्यसभा के सदस्यों को इसमें शामिल नहीं किया जाता और ये भारतीय संसद की सबसे बड़ी समिति है, ठीक है ना। तो ये आपके जो है आज के questions हो गए। तो उम्मीद करता हूँ कि चीज़ें आपको पसंद आई होंगी, वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप जो है कमेंट करके जो है आप लोग जो भी आप अपना बात कहना चाहते हो कह सकते हो। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी आप शेयर कर दीजिएगा, इससे उनको भी कुछ फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।